चौथा नंबर क्वेश्चन देखते हैं यहाँ से। क्या कहता है? HCF दिया हुआ दो नंबर का 306 और छः सौ सत्तावन का नौ, और LCM निकालना है 306 और छः सौ सत्तावन का क्या होगा। तो इस चैप्टर में मुझे पता चला था कि हम लोग लिखेंगे, हम लोग जानते हैं, हम जानते हैं ऐसे लिखेंगे ताकि इससे पता चलेगा क्या LCM into HCF is equal to संख्याओं का गुणनफल, ठीक है। तो यहाँ से LCM तो निकालना है, LCM HCF नौ, संख्या क्या है 306 और छः सौ सत्तावन, तो ये नौ से कट जाएगा, नौ तिया सत्ताईस, तीन बच गया, नौ चौके छत्तीस। अब इसको मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे। अब मल्टीप्लिकेशन करने का भी कैसे सीधे सीधे मैं बता रहा हूँ, इसको तीस मान के करेंगे तो तीन से करेंगे सात तिया इक्कीस, दो पाँच तिया पंद्रह, दो सत्रह, ठीक है, छत्री अठारह एक उन्नीस, फिर यहाँ से तीस मान के किए थे और चार से कर लेंगे, सात चौके अट्ठाईस, दो पाँच चौके बीस, दो बाईस, ठीक है, दो छः चौके चौबीस, दो छब्बीस, यहाँ से आठ तीन सात छः तेरह, नौ दो ग्यारह एक बारह दो, ये इतना आ जाएगा, ठीक है। तो आप करके भी देख सकते हैं यहाँ पे, तो ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। अब पांचवा और पांचवा नहीं छठा क्वेश्चन, चौथा था ना, हाँ ठीक है। पांचवा क्वेश्चन क्या है, जांच कीजिए कि क्या किसी प्राकृतिक संख्या का जो दिया हुआ है six to the power N जो अंक मतलब संख्या है वो जीरो पे समाप्त हो सकता है? कभी नहीं होगा। हम लोग क्या देखे हैं, अंक गणित की आधारभूत प्रमेयिका क्या पढ़े हैं कि किसी भी भाज्य संख्या को अभाज्य गुणनखंड के रूप में लिखा जा सकता है जो कि यूनिक होगा, ठीक है। जैसे छः है यहाँ पे, तो हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पे, आ, अंक गणित की आधारभूत प्रमेयिका से जानते हैं कोई भी भाज्य संख्या का अभाज्य गुणनखंड क्या होता है? अद्वितीय होता है, मतलब कि दूसरे उससे को छोड़ के दूसरा नहीं होगा। तो यहाँ पे क्या है, six to the power n, तो लिख, हाँ ठीक है, six to the power n two into three to the power n, ऐसे लिख सकते हैं। और इसमें, और हम जानते हैं, हम जानते हैं कोई भी संख्या, कोई भी संख्या शून्य पर या शून्य पर समाप्त होगी जब उस संख्या के अभाज्य गुणनखंड में पाँच होगा, ठीक है। लेकिन यहाँ तो पाँच है नहीं, अंक गणित के आधार पर कैसे इसमें तो पाँच तो कभी आ ही नहीं सकता दो और तीन को छोड़ के, तो अतः six to the power n अंक जीरो पर समाप्त नहीं हो सकती, ये लिख देना, ठीक है। ये हमारा हो गया। रीजन है ना कि अगर आपको कोई भी जो भी जिसमें भी शून्य देखिए, आप देखिए दस है, ठीक है, तो इसमें क्या आएगा, टू इंटू फाइव, इसमें पाँच आना ज़रूरी है। जैसे बीस लीजिए तो फाइव इंटू फोर, पाँच हमेशा आएगा, तो वो है। तो अंकगणित की आधारभूत प्रमेयिका में क्या बोलता है कि कोई भी संख्या का जो अब अभाज्य संख्या है उसका जो गुणनखंड है वो हमेशा अद्वितीय होता है। तो तीन, दो और तीन के छोड़ करके जीरो मतलब पाँच तो आएगा नहीं उसमें, अगर पाँच नहीं आएगा तो पाँच और जीरो पे ख़त्म होने के लिए पाँच अभाज्य गुणनखंड में होना शर्त है, तो इसमें है नहीं तो ये समाप्त नहीं होगी। अब देखिए क्या कहता है, व्याख्या कीजिए कि इतना और इतना भाज्य संख्या क्यों है। अब दो कंडीशन लेते हैं, एक है two into five plus one, ये कितना हो गया, दस प्लस एक, जो बोलना चाहते हैं वो समझिए ग्यारह हो गया, ठीक है। और कोई तेरह दूना छब्बीस और तीन ले लेते हैं, छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस, अच्छा छब्बीस हो गया ना, पाँच ले लेते हैं, छब्बीस पाँच इकतीस, ये भी अभाज्य मतलब कि अभाज्य संख्या हो गया। यहाँ पे आपको दिखाना ये चाहते हैं कि ये नहीं कि आप इसको देख लेंगे कि हाँ इसमें मतलब कि गुणनखंड है तो ये भाज्य संख्या होगा, लेकिन यहाँ तेरह जोड़ दिया, इस कारण से ये ज़रूरी नहीं कि ये भाज्य संख्या होगा, आपको इसको साबित करना पड़ेगा। कैसे? इसका मल्टीप्लिकेशन करके इसको पूरा ये संख्या निकालिए कितना होता है, तो उसको अभाज्य संख्या है या भाज्य संख्या वो देखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये संख्या है दिया हुआ है, यहाँ लिख देंगे दिया हुआ है इतना, ठीक, कॉमा दे देते हैं। और सात गुना एक सौ तैंतालीस प्लस तेरह, सत्य इक्कीस दो, चौदह सत्तर अंठानवे दो, चौदह सत्तर अंठानवे दो सौ, इतना आ गया प्लस तेरह, ये कितना हो गया? हज़ार चौदह, ठीक है। और ये हज़ार चौदह जो है ये भाज्य संख्या है, क्यों? क्योंकि इसमें दो भी है, दो से डिवाइड होगा ना। अगर भाज्य संख्या होने के लिए कि वो स्वयं और एक के अलावा और दूसरे संख्या से भी वो डिवाइड हो, या हम क्या देखते हैं ये इसमें अभाज्य गुणनखंड है, मतलब कि कोई दूसरा भी गुणनखंड है। दो पंचे दस, जीरो, दो सत्तर चौदह, ठीक है, सात पाँच बारह, तीन से भी कट रहा है ये, सॉरी तीन कम तीन, दो बच गया, तीन चार अठारह, तीन नौ सत्ताईस, तेरह गुना तेरह। यहाँ क्या देखते हैं, पहले इसको भी कर लेते हैं, दोनों एक ही साथ लिख लेंगे, मतलब कि निष्कर्ष में seven into six into five into four into three into two into one plus five, कितना हो गया? छः पैंतीस, तीन चौके बारह, बारह एक एक सौ बीस, एक सौ बीस छः के बारह छः के बहत्तर, सात गुना सात सौ बीस प्लस पाँच, जीरो, सात दूने चौदह, सात सौ उनचास एक पचास प्लस पाँच, पचास पैंतालीस, ठीक है। ये भी किससे लगेगा, पाँच से लगेगा, हम्म, पाँच नवा पैंतालीस, ठीक है। यहाँ हम देखते हैं, लिख देंगे, यहाँ हम देखते हैं हज़ार चौदह और पाँच हज़ार पैंतालीस का अभाज्य गुणनखंड हुआ है जो इस रूप में, जो टू इंटू थ्री इंटू तेरह इंटू तेरह और पाँच इंटू एक हज़ार नौ के रूप में है। अतः अतः दी हुई संख्याएँ भाज्य संख्या हैं। समझे? सिंपल सा, वैसे भी कोई भी संख्या अभाज्य संख्या दो ही संख्या हो सकती है, या तो भाज्य संख्या होगा या तो अभाज्य संख्या होगा। अगर भाज्य संख्या है तो वो एक और स्वयं के अलावा किसी से डिवाइड नहीं होगा, तो यहाँ तो सबसे दूसरे से भी डिवाइड हो रहा है, तो ये डायरेक्टली लिख देंगे कि हाँ ये मतलब कि अभाज्य संख्या नहीं है तो इसलिए ये अभाज्य संख्या है। अब सिम सबसे अच्छा क्वेश्चन अच्छे से मैं समझाता हूँ। सेवन नंबर क्वेश्चन है, किसी खेल के मैदान के चारों ओर एक वृत्ताकार पथ है, मतलब कि एक ये पथ है, ठीक है, मान लो कोई गार्डन गार्डन है या कि कोई मैदान है, ये वृत्ताकार है। इस मैदान का एक चक्कर लगाने में सोनिया को कितना मिनट लगते हैं? अठारह मिनट लगते हैं, जबकि इसी मैदान का एक चक्कर रवि को बारह मिनट में लगा, मतलब कि लगता है। मान लीजिए वे दोनों एक साथ ही एक स्थान से एक ही टाइम पे चलना प्रारंभ करते हैं, तो कितने समय बाद वे पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे? प्रारंभिक स्थान यहाँ नहीं लिखना था, यहाँ पे लिखना था कि कितने समय बाद वो एक दूसरे से मिलेंगे। जैसे मान लो ये सोनिया स्टार्ट हुआ, सोनिया का, और ये हो गया रवि का, दोनों इसी चक्कर इसी डायरेक्शन में चक्कर लगा रहा है, ठीक है। अब मैं एक आपको कंडीशन बताता हूँ कि इसमें LCM ही क्यों निकालते हैं। अब सपोज करो आ, कैसे, हाँ, एक घंटी बजती है चार मिनट के अंतराल पे, तो वो दूसरा बजेगा आठ मिनट पे, मतलब कि सेम घंटी बजेगा, फिर उसके बाद आठ मिनट पे, फिर बारह मिनट पे, फिर सोलह मिनट पे, मतलब कि इस तरह से बजेगा, और बीस मिनट पे, ठीक है। एक घंटी बजती है पाँच पाँच मिनट के अंतराल पे, तो पहला पहली बार पाँच मिनट पे बजेगा तो दूसरा दस पे बजेगा, तीसरा पंद्रह पे बजेगा, चौथा बीस पे बजेगा, ठीक है। तो देखिए ये घंटी है, घंटी वन और घंटी टू। अब मैं बोल रहा हूँ क्वेश्चन में दिया हुआ कि एक घंटी जो है चार चार मिनट के अंतराल पे मिलती है, वो सेम कंडीशन यहाँ पे सोचिए, यहाँ पे है अठारह मिनट ये लगता है और ये बारह मिनट लगता है इसको, ठीक है। अब कहने का मतलब कि एक घंटी चार मिनट में चार चार मिनट के अंतराल पे, चार मिनट में वही बोलेंगे कि अठारह अठारह मिनट के अंतराल पे ये एक चक्कर लगाती है। मान लो एक चक्कर, ये अब घंटी के जगह पे चक्कर मान लो, मतलब कि हर एक चार मिनट पे एक चक्कर लगा लेता है सोनिया, तो चार मिनट पे दूसरा, आठ मिनट पे दूसरा चक्कर, तीसरा बारह पे, चौथा सोलह पे, पाँचवा बीस पे, ठीक है। सेम उसी तरह से मान लो कि रवि है, वो एक चक्कर लगाने पाँच मिनट लगता है, तो दूसरा चक्कर लगाने में दस मिनट, तीसरा पंद्रह, चौथा बीस। सेम कंडीशन मान लो कि ये दोनों कितने पे मिलेंगे, तो जो दोनों में कॉमन आएगा तो बीस मिनट इसमें भी आ रहा, बीस मिनट इसमें, भले ही चक्कर ये पाँच लगा दे, ये चार ही चक्कर लगा ले, मिलेगा कब, बीस मिनट पे। समझ रहे हो क्या बोलना चाह रहे हैं? तो इसमें क्या है कि जो कॉमन मतलब कि लिस्ट कॉमन जो मल्टीपल है वो जो दोनों को डिवाइड कर दे वो उसका मतलब कि LCM इसलिए निकालते हैं। LCM का मतलब ही होता है, देखो क्वेश्चन इस तरह से, अब ये क्वेश्चन मतलब अठारह अठारह मिनट, ये अठारह मिनट में एक चक्कर लगाता है, ये बारह मिनट में एक चक्कर लगाता है, तो ये दोनों एक दूसरे को कब मिलेंगे, इसका LCM निकालेंगे तो वो मुझे पता चल जाएगा। LCM ये मतलब कि मैं आपको प्रैक्टिकल बताया कि क्यों LCM निकालते हैं, तो वो हमारा मतलब कि एग्जैक्ट आंसर होता है। मान लो कोई घंटी एक, सिंपल सा सोचो, कोई एक घंटी बजता है, ठीक है, वो घंटी बजता है चार चार मिनट के अंतराल पे। मान लो घंटी बजा चार मिनट पे, फिर दूसरा बार जो घंटी बजाने जाएगा तो आठ मिनट पे बजाएगा, फिर तीसरा बार बारह मिनट पे बजाएगा, चौथा बार पंद्रह कितना पे बजाएगा, सोलह पे, पाँचवा बीस पे। फिर घंटी टू है, कोई घंटी दूसरे क्लास में घंटी लगती है पाँच पाँच मिनट के अंतराल में, पाँच मिनट पे ये मारा, फिर दस मिनट पे जाके घंटी दूसरा मारेगा, तीसरा पे भी, चौथा पे भी, तो बीस मिनट पे मारेगा। तो बीस मिनट पे क्या होगा कि दोनों का घंटी, एक क्लास एक का घंटी और क्लास बी का घंटी, दोनों घंटी बराबर टाइम पे लग जाएगा, ठीक है। तो सेम कंडीशन इसमें भी वही है, तो इसमें भी LCM निकाल लेंगे। क्या होगा, अट्ठारह का दो नंबर अठारह या दो तो थ्री इंटू थ्री, और बारह का दो दूनी चार तिया बारह, और LCM निकालेंगे तो फैक्टर में सबसे ज़्यादा जो ये है, अब अभाज्य गुणनखंड में सबसे ज़्यादा पावर वाले को लेते हैं, ठीक है, LCM निकालने के टाइम में। तो दो का पावर दो, क्योंकि दो पावर एक ही है, दो का पावर दो है तो ये लेंगे, प्लस तीन है तो तीन का पावर ज़्यादा कौन सा, ये वाला है, तीन इंटू तीन तो दो लेंगे, तो चार इंटू नौ, नौ चौका छत्तीस, ये छत्तीस मिनट पे ये मिलेगा दूसरा, ठीक है, समझ रहे हो। जैसे ये अठारह मिनट पे चला तो एक तो पहला चक्कर अठारह मिनट पे लगाएगी, ये आप समझ जाओ, सीधे से समझो, ये कौन सा है, सोनिया।
ये कौन सा? रवि, बारह मिनट पे। ये पहला चक्कर अठारह पे लगा था, दूसरा छत्तीस पे, तीसरा चौवन पे, चौथा बहत्तर पे, ठीक है। ये कितने पे लगाएगा? चौबीस पे, छत्तीस पे, अड़तालीस पे, साठ पे, बहत्तर पे। देखिए ये दोनों में बहत्तर आया, लेकिन उससे पहले कौन सा है? उससे पहले ही छत्तीस है, छत्तीस दोनों में कॉमन है, तो ये छत्तीस जो है इस टाइम पे मिनिमम, इसलिए मिनिमम लेते हैं कि छत्तीस पे मिल ही जाएगा, तो मैक्सिमम तो बहुत सारा, बहुत टाइम पे मिल सकता है, और आगे बढ़ाओगे तो और कहीं मिलेगा, लेकिन जो लिस्ट कॉमन मल्टीपल है वो आंसर होता है कि ये दो चक्कर, दो चक्कर लगाएगा, ये तीन सर चक्कर में, इस तरह का है, ठीक है। ये तीन चक्कर लगा लेगा तब तक ये दो ही चक्कर में दोनों मिल जाएगा, छत्तीस मिनट पे ये भी मिलेगा, छत्तीस मिनट पे ये भी मिलेगा, ठीक है। तो ये LCM निकालने का मतलब होता है इसमें। तो आप लोगों को कैसा लगा? अगर कोई भी थोड़ा सा भी डाउट हो तो आप बेझिझक पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में, मैं उसका डाउट क्लियर करूंगा। और अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। और जिस तरह से आप चाहते हैं कि मैं इंग्लिश में पढ़ाऊँ तो मैं इंग्लिश में क्वेश्चन लेके आऊँगा, सारा चीज़ इंग्लिश में पढ़ाऊँगा, कोई टेंशन नहीं है। आपको जैसा सहूलियत हो वैसा आप मतलब कि कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और प्लीज़ जो बेल आइकन है ना वो उसको क्लिक कर ले, जैसे मैं वीडियो डालूँगा आपको मतलब कि इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा कि हाँ वीडियो डल गया। तो आपको मैं गारंटी के साथ बोलता हूँ कि मतलब मैथ में कहीं दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। कोई भी टॉपिक पे मैं आ, क्या थ्योरी पार्ट को भी अच्छे से पढ़ाऊँगा ताकि आपको कॉन्सेप्ट समझ में आए। मेन बात है कॉन्सेप्ट को समझना, क्वेश्चन तो सब बना लेते हैं, जैसे ये LCM वाला था तो सब जानते हैं कि LCM निकाले, क्यों निकालते हैं भाई, तो वो मैं बताने, मैं बताऊंगा आपको इस टाइप का क्वेश्चन, ठीक है। तो इतना ही बस आज के लिए, thank you very much.